आपने यूट्यूब चैनल हैंड राइटी शिक्ष्या पर आप सबका स्वागत है आज हम हिंदी का लेटर छे से चत्री है छे से चत्री शीखने जाना है देखिए इसके बुर्वे इस्टेप और रूज फर्स्ट इस्टेप एक स्टेंड लाइन है सेकेंड स्टेप थार्ड स्टेप और फॉर्थ स्टेप या को नीचे दे कितरे मोड़ना है फिल्ट में आपके कम्प्रीट हदा रहेगा रूफ लाइन आप इसमें हाफ लगाईन है क्योंकि हम लेख रहे हैं उपर से फिर यह लेटर राउंड बागा रहा है हमारे छोटा सा नियब है रूस है कि उपर से जो भी लेटर राउंड आ रहे हैं उन सब के ऊपर रूफ लाइन हाफ लगती है एक एक पॉइंट को दुआर से समझा ज़िता हूं फास्ट सेकेंड में आपको या तक आए थर्ड में फॉर्थ में इसको बागा राए यह जो आपकी स्टेंड लाइन है हम इसकी सीट तक लाएंगे इस टैल तक हमें लाने की जरूत नहीं है कुछ लोग इस टैल तक लिया आता है इस तरह से ऐसा नहीं करता है हमें यहां तक लादे छोड़ दो और रूफ लाइन हाफ लगो यह लेटर आपके और आपसे इजी मन जाएगा इसमें यह गलती में नहीं करता है इसको ऐसे ही करते है कुछ लोग यहां असीट सोड़ यहां फिर लेटर तो इससे ही बनाता है इस पर कुछ लगा जेता है इस पर कॉप्रीट नहीं आती है बाकि यह जाटर आपके इजी हेल जादा उसके लिए हार्ड नहीं है अब आप इसके फाइव पॉंट्स कॉपी में नौट कर सकते हैं आप इसमें देख रहे है हम इसको इस लाइन से सीरे लाइन से इसको उपर रखते हैं इससे हमें एक फाइदा होता है कि हम गलती से भी इसको फुल लाइन खींच पाते हैं हमें पता है कि लेटर कट जाएगा आप नीचे भी रख सकते हैं लेकिन इसमें क्या है गलती से हम फुल लाइन खींच देते हैं इस वज़े से हम उपर से लाते हैं तो थोड़ा सुंदर भी लगता है और इस लाइन से नीचे लख देते हैं सुंदर भी कम और यह व्याइन खींच थी यह फुल लाइन खींच दे ज्यादा रहती है होती इस पर हाफ है लेकिन यह नीचे के वजा से हम भूल लाइन इसको कंप्लेट खींच देते हैं इसलिए इसको नीचे कम रखें यह गलती नहीं होता है अगर आपको वीडियो पसंद रहा है तो इसे लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें जै हिंद